दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर कहीं पर आप हाउस वायरिंग का काम कर रहे हैं या आप अपने घर पर भी कोई काम कर रहे हैं, जैसे आपकी अंडरग्राउंड वायरिंग है और वहाँ पर मेटेलिक बॉक्स पहले से फिक्स हैं और उस बॉक्स में आपको लगाना है जो सीट आती है उसको कट करके उसमें स्विच सॉकेट कनेक्ट करके बोर्ड बना के उसको आपको वहाँ पर फिक्स करना है। तो आप उसको कैसे बना सकते हैं, कैसे आपको उसकी marking करनी है, कैसे कहाँ पर कितने स्विच लगने हैं और जो सीट है उसको कैसे वहाँ पर काटना होता है, ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो देखिए दोस्तों, हम आपको इस बोर्ड के बारे में बताने वाले हैं। यहाँ पर हम एक सीट बनाएंगे। तो ये हमारे पास एक बड़ा साइज़ का सीट है, तो इसमें से हमें सीट को काटना है इस साइज़ की, तो इसकी हमें marking कर लेनी होगी। तो इसकी marking करेंगे तब सीट को हमें थोड़ा लंबा रखना है, बड़ा रखना है, जिससे जो बोर्ड है वो पूरी तरह से कवर हो जाए। तो हमने इसमें लंबाई में जो सीट है उसको लिया है 210 mm और इसकी जो चौड़ाई है उसमें 120 mm लिया है। तो उसी हिसाब से हमें इसको भी मार्क कर लेना होगा सीट को, और उसी हिसाब से हम सीट को काट लेंगे। तो सीट को देखिए इस प्रकार से काट लेंगे। अब हमें करनी है इस पर स्विच सॉकेट की marking, और यहाँ पर कितने स्विच सॉकेट हमें यहाँ पर लगाने हैं उसको आपको इस प्रकार से अरेंज कर रख लेना होगा इस सीट के ऊपर, जो कि हमारा बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए, जिससे आपका कोई भी स्विच सॉकेट है वो थोड़ा भी टेढ़ा ना हो। तो इस प्रकार से आप किसी भी स्केल या जो सीधी चीज़ हो उससे आप इसको बिल्कुल सीधा रख सकते हैं और उसके बाद आप इसको मार्क करेंगे। तो देखिए जो हमारे स्विच सॉकेट में जो कनेक्शन के टर्मिनल होते हैं, जो उभरा हुआ पार्ट होता है उसको हमारे सीट के अंदर जाना होता है। तो उस हिसाब से हमें इसकी marking करनी होगी कि ये जो सीट है उतना हिस्सा हमारा कट जाए और ये हमारा जो पॉइंट है बाहर निकला हुआ है ये हमारा सीट के अंदर चला जाए और जो ऊपर वाला हिस्सा है वहाँ पर हमारे जो स्विच सॉकेट हैं वो अच्छे से कनेक्ट हो जाएं। तो यहाँ पर जो marking अगर अच्छी होगी तो हमारी जो सीट है वो सही बनेगी। अगर हमारी जो सीट है थोड़ी सी भी ज़्यादा कट जाती है बीच के साइड से, तो जो हमारे स्विच सॉकेट में जो हम नट बोल्ट से कनेक्ट करते हैं वो hole करेंगे तो वो सीट हमारी पूरी तरह से ख़राब हो जाएगी, उसमें हम hole नहीं कर सकते। तो आपको बिल्कुल प्रॉपर सीट की marking करनी है। और marking करने के बाद आपको देखिए जहाँ जहाँ पर आपने निशान लगाए थे उस हिसाब से आपको यहाँ पर स्ट्रेट लाइन बना लेनी है। तो इस हिसाब से आप इसकी स्ट्रेट लाइन बना लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमें कितना हिस्सा यहाँ पर काटना है। तो देखिए यहाँ पर जो बीच का हिस्सा निकल के आ रहा है इस हिस्से को हमें काटना है और यहाँ पर हमें स्विच सॉकेट को कनेक्ट करना है। तो काटने के लिए हम क्या करेंगे, एक सिक्स स्क्वायर एम एम का नट लेंगे और नट को रख देंगे उस पॉइंट पर जहाँ पर हम सीट को थोड़ा hole करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप कील भी ले सकते हैं, ये हमने पोकर बनाया हुआ है हाथ से, तो उस पोकर का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप देखिए जब हम नट को नीचे रख देते हैं और ऊपर से जब पोकर से ठोकते हैं तो जो होल होता है वो बिल्कुल प्रॉपर होता है, कहीं पर भी सीट ख़राब नहीं होती है हमारी, बिल्कुल सही से और आसानी से होल हो जाता है। तो देखिए आपको यहाँ पर इस प्रकार से दो तीन होल करेंगे, जैसे आपका जो हेक्सा ब्लेड है वो वहाँ पर आ जाए, इतनी आपको जगह बनानी है। तो देखिए हमने इतनी जगह बनाई है यहाँ पर, और जो हेक्सा ब्लेड है वो आसानी से यहाँ पर चला जाएगा, जिससे हम सीट को आसानी से काट लेंगे हेक्सा ब्लेड की सहायता से। हमारे पास कोई मशीन भी नहीं है तब भी। और इसके बाद आपको इस साइड भी आपको इस प्रकार से निशान जो काट लेना है, जो पोकर है उससे निकाल लेना है। और आपको ऐसे करना है क्रॉस में, देखिए इस प्रकार से क्रॉस में करना है, जिससे आपकी जो सीट है वो पूरी तरह से कट जाएगी चारों साइड से। तो आपको इस प्रकार से सीट को काट लेना है। और ये साइड से भी देखिए यहाँ पर इस जगह है तो यहाँ पर इस जगह से काट लेंगे, और दूसरी साइड भी इस जगह पर हम ऐसा ही निशान होगा, जगह बनाई थी तो वहाँ से भी इसको काट सकते हैं। और काटने के बाद आपको स्विच सॉकेट को फिर से कनेक्ट करना है और अब करना है आपको इसके जो होल होते हैं उसकी marking. तो होल की marking देखिए इस प्रकार से कर लेंगे। तो अगर आपका जो हम बता रहे हैं कि अगर जो सीट है वो अंदर ज़्यादा कट जाती तो ये होल होते हैं ना वो हमारे जो बिल्कुल करीब आ जाती, कोने के पास आ जाती है जहाँ पर सीट कटी हुई है, जिससे हम होल करते तो वहाँ पर वो सीट है वो टूट जाती, ख़राब हो जाती। तो आपको ये ध्यान देना है जब marking करें तो प्रॉपर marking होनी चाहिए, जिससे आपकी जो सीट है वो सही रहे। तो देखिए इसके भी आपको होल ऐसी जो पोकर होता है या आप नुकीली कील ले सकते हैं, उससे आपको इसी प्रकार से कर लेना है। उसके नीचे आपको एक नट रखना होगा, जिससे सीट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। वो होल होता है वो बिल्कुल आसानी से हो जाता है, बिल्कुल जितना आप चाहते हैं उतना होल होता है, जहाँ पर आप चाहते हैं वहीं पर होगा। देखिए यहाँ पर हमने इस प्रकार से सभी को होल कर लिया है। और होल करने के बाद आपको सारे स्विच सॉकेट हैं वहाँ पर कनेक्ट कर लेने होंगे। तो वहाँ पर होल जो स्विच सॉकेट आप लेते हैं तो वहाँ पर इस प्रकार के नट आते हैं, तो आपको उससे नट को सभी स्विच सॉकेट को कनेक्ट कर लेना है। तो इस प्रकार से कनेक्ट कर लेंगे और कनेक्ट करने के बाद देख लेंगे कि सभी स्विच सॉकेट सीधे हैं। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल फिक्स लग रहे हैं। और इसके बाद आपको वहाँ पर टाइट कर लेना होगा अच्छे से। अगर कोई थोड़ा बहुत ढीला होता है तो आप टाइट करेंगे जब तो होल को थोड़ा बढ़ा लेंगे तो वो बिल्कुल सीधा हो जाएगा। अब हमें इसके कनेक्शन करने हैं। तो कनेक्शन करने के लिए हमारे पास दो सॉकेट हैं और तीन स्विच हैं। तो हमें जो साइड साइड वाले जो स्विच सॉकेट के बगल में जो स्विच हैं उससे हमें सॉकेट को सप्लाई देनी होगी। तो देखिए यहाँ पर ये जो स्विच है इससे हमने इस वाले सॉकेट को सप्लाई दिया है। तो आप जब इसके कनेक्शन करें तो जब भी वायर को आप छीलें तो उसको डबल वायर को थोड़ा एक्स्ट्रा छीलें और उसको आप डबल कर लें, और डबल करने के बाद फिर स्विच और सॉकेट में कनेक्ट करें, जिससे वहाँ पर वो अच्छे से टाइट हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा।
और टाइट बिल्कुल अच्छे से करें, बिल्कुल भी लूज़ ना रहने दें, जिससे जो कनेक्शन है बिल्कुल लूज़ ना हो। अगर लूज़ कनेक्शन होंगे तो यहाँ पर वो हीट होके जो स्पार्किंग होगी उससे जल जाएगा सॉकेट हमारा या स्विच जल जाएगा। तो आपको हमेशा अच्छे से टाइट करना हो। तो देखिए यहाँ पर अब ये हमारा जो सॉकेट का दूसरा पॉइंट है वहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट कनेक्ट करना है। तो इस प्रकार से भी आप वायर को थोड़ा डब ज़्यादा छीलेंगे और उसको डबल करेंगे और डबल करने के बाद फिर आप सॉकेट में कनेक्ट करेंगे, जिससे वो अच्छे से फिक्स हो जाता है, टाइट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा न्यूट्रल भी कनेक्ट हो गया है। अब हमें करना है फेस को कनेक्ट। तो यहाँ पर जो हमारे तीनों स्विच हैं यहाँ पर हमें फेस लिंक डालनी होगी। तो हम वायर को इस प्रकार से छील लेंगे और वायर को भी डबल कर लेंगे और डबल करने के बाद टाइट करके वायर को आप इस प्रकार से जो सॉकेट का जो स्विच का एक एक टर्मिनल है वहाँ पर आपको इसको फिक्स कर देना हो, इस प्रकार से फिक्स कर देंगे। और वायर को थोड़ा फिक्स रखें, ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं रखें और उसको अच्छे से फिर टाइट कर दें। तो देखिए जब आप इसको लाइन से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर फेस सप्लाई दे देंगे स्विच में किसी भी जगह एक पर, और यहाँ पर आप न्यूट्रल को कनेक्ट कर देंगे। और जो सॉकेट की जो एक और टर्मिनल है हमारी, तो यहाँ पर हमारे यहाँ अर्थिंग नहीं है तो हमें अर्थिंग को कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। अगर आपके यहाँ अर्थिंग है तो जो स्विच जो हमारा सॉकेट है उसका जो ऊपर वाला मोटा टर्मिनल होता है वहाँ पर आप अर्थिंग को कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अब इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको कि आपको जो सीट है उसको जो मेटेलिक बॉक्स है उसमें कैसे कनेक्ट करने होता है, किस प्रकार से आपको उसकी जो होल की marking करनी होती है, जिससे आप जो सीट है जब बॉक्स में लगाएं तो वो सीट है बिल्कुल प्रॉपर सीधी रहे, बिल्कुल भी तिरछी ना हो। किस प्रकार से आप जो बॉक्स के होल को marking करके आप इस सीट में marking जो hole है वो कर सकते हैं और उस सीट को वहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं बिल्कुल भी फिक्स, बिल्कुल सीधे।